हनुमान, जिनको श्री राम का सबसे बड़ा भक्त भी कहते हैं अब हनुमान के बारे में तो आप सब जानते ही हैं और उनसे जुड़ी हनुमान चालेसा को भी ऐसा माना जाता है कि हनुमान चालेसा में एक प्रकार की दैविय शक्ती है अब ये तो आप जानते ही हैं कि हनुमान चालेसा को तुलसी दास जी ने लिखा था पर क्या आप ये जानते हैं कि उन्हों ने इसे कब और क्यू लिखा पंद्रवी शतावती में तुलसी दास जी एक प्रख्यात साधू और कवी हुआ करते थे जोकी एक बहुत बड़े राम भक्त भी थे तुलसिदास जी को एक दिन भगवान राम के दर्शन गोकुल में हुए जोकी श्री कृष्ण की जन भूमी है ये खबर आग की तरह फैल गई ये सुनने के बाद कि तुलसिदास जी को भगवान राम के दर्शन हुए है अगबर ने उन्हें कुछ चमतकार करने को कहा इस पर तुलसिदास जी ने उन्हें कहा कि वो तो सिर्फ श्री राम के भगत है असली चमतकार तो प्रभु राम ही करते है ये सुनकर अगबर ने उन्हें श्री राम को दिखाने को कहा तब तुलसिदास ने कहा कि श्रीराम के दर्शन बिना सच्छे भक्ति के नहीं हो सकते ये सुनकर अकबर आग बबूला हो गया और तुलसीदास जी को जेल में डालने का हुक्म दे दिया तुलसीदास को फतैपुर सिकरी की जेल में रखा गया जो कि उस वक्त अकबर का किला हुआ करता था कहते हैं कि तुलसीदास ने जेल में हनुमान चालिसा लिखी थी शुरू के चालिस दिन में जब तुलसीदास हनुमान चालिसा लिख रहे थे तब वो साथ ही साथ हनुमान जी से इस मुश्किल की घड़ी में मदद करने की प्रातना भी कर रहे थे चालिस दिनों के अंदर हनुमान चालिसा पूरी करने के बाद तुलसिदास ने हनुमान चालिसा पूरी बोली और उनके हनुमान चालिसा पढ़ने के बाद अकबर का पूरा किला बंदरों से भर गया बंदरों ने सब जगा आतंग मचा दिया अकबर की सेना ने बहुत कोशिश की लेकिन बंदरों पे वो काबू ना कर सके ये सब होने के बाद अकबर को समझ आया कि ये जो भी हो रहा है वो तुलसिदास जी को जेल में रखने की वज़ा से हुआ है अकबर फोरण जेल गए और तुलसिदास जी से माफी मागी और बंदरों के आतन को खत्म करने के लिए बिंती की तुलसिदास ने तब हनुमान से प्रातना की और उसके तुरंत बाद सारे बंदर वहां से चले गए तुलसिदास ने अकबर से कहा कि उन्हें और उनकी सेना को ये जगा खाली करनी होगी क्योंकि यहां श्री राम का वास है इसलिए यहां इन बंदरों के सिवा और कोई नहीं होना चाहिए ये सुनने के बाद अकबर ने अपना किला तुरंत ही बदर लिया तो ये थी हनुमान चालिसा के पीछे की कहनी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और हमें नीचे कॉमेंट्स हों बताइए और प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने के लिए यहां क्लिक करें थांक्यू